चलिए बिना टाइम खराब किए टॉपिक पे चलते हैं। जब पिछली वीडियो में हमने एक्वायर्ड या एडाप्टिव इम्यूनिटी को देखा था तो वहाँ पर हमने समझा था कि एडाप्टिव इम्यूनिटी टू टाइप्स की होती है, एक आपकी एक्टिव और एक आपकी पैसिव। तो अब अगर बात की जाए एक्टिव और पैसिव की, तो एक्टिव का मतलब होता है ऐसी इम्यूनिटी जिसका फॉर्मेशन हमारी बॉडी के स्वयं के अंदर हो, यानी कि ऐसी इम्यूनिटी या ऐसा प्रतिरक्षा तंत्र जिसका फॉर्मेशन हमारी बॉडी के खुद के अंदर होगा, तो ऐसी कंडीशन में हम कहेंगे कि ये एक्टिव इम्यूनिटी है। और पैसिव का मतलब होता है कि जब बनी बनाई रेडीमेड इम्यूनिटी को हमारी बॉडी के अंदर इंजेक्ट किया जाता है तब ये पैसिव इम्यूनिटी कहलाती है। यानी कि पैसिव का मतलब है कि बाहर से बना बनाया किसी जानवर के अंदर या किसी इंसान के अंदर बनी बनाई इम्यूनिटी को हमारी बॉडी में डाल दिया जाता है, तब वो पैसिव इम्यूनिटी कहलाती है। जबकि एक्टिव के अंतर्गत ऐसा नहीं है, एक्टिव इम्यूनिटी में वो इम्यूनिटी हमारी बॉडी के अंदर ही बनती है, इसी वजह से वो एक्टिव कहलाती है। ये टॉपिक खत्म। अब इसके बाद हमने जाना था कि एक्टिव इम्यूनिटी भी टू टाइप्स की होती है, एक आपकी नेचुरल, एक आपकी आर्टिफिशियल। ऐसे ही पैसिव भी आपकी टू टाइप्स की होती है, एक आपकी नेचुरल, एक आपकी आर्टिफिशियल। अब जरा सा समझने की कोशिश करते हैं कि ये आपका नेचुरल और आर्टिफिशियल का क्या मतलब है, जरा वो जानते हैं। देखिए, जो आपकी एक्टिव इम्यूनिटी है वो बॉडी की हाईली कॉम्प्लेक्स इम्यूनिटी है, जो बॉडी के अंदर अगर पैथोजन आ जाता है तो उसको आइडेंटिफाई करती है, उसको देखती है कहाँ पे है और किस तरीके के टॉक्सिन्स का फॉर्मेशन करता है, और उस हिसाब से फिर उस पैथोजन को डिस्ट्रॉय करने का काम करती है। एग्जाम्पल के तौर पे जब बॉडी में कोई पैथोजन आ जाता है तो उसके बाद वो नेचुरल तरीके से वो बॉडी देखती है और जिस तरीके का पैथोजन यानी कि एंटीजन होता है उस अनुसार बॉडी स्वयं से खुद से एंटीबॉडीज़ का फॉर्मेशन करके उस पैथोजन को किल करने का या उसको रोकने का, उसको कंट्रोल करने का कार्य करती है। इसी वजह से ये नेचुरल है। अगर अब बात की जाए कि आर्टिफिशियल में क्या होता है, तो आर्टिफिशियल में कुछ ऐसा होता है, इसमें हम उल्टा आपके जो पैथोजन है उसको बॉडी में इंजेक्ट कराते हैं। बस फ़र्क ये है कि जो पैथोजन को बॉडी में हम ऐसे समझिए, जो वैक्सीनेशन की प्रोसेस है उसमें क्या होता है, वैक्सीनेशन की प्रोसेस में यही होता है ना कि उसमें हम पैथोजन जो होता है उसको कमज़ोर फॉर्म में, वीक फॉर्म में या डेड फॉर्म में उसको बॉडी के अंदर इंटर कराते हैं, ताकि जो बॉडी है उस बॉडी को उस पैथोजन के बारे में जानकारी हो जाए। वो उस पैथोजन से जब परिचित रहेगा तो जब एक बार वो पैथोजन बॉडी में एंटर करता है तो उसकी वजह से बॉडी एंटीबॉडीज़ का फॉर्मेशन करती है और वो पहले से ही रेडी हो जाती है कि इस प्रकार का अब अगर पैथोजन हमारी बॉडी में आता है तो हमें किस प्रकार की एंटीबॉडीज़ का फॉर्मेशन करना है। तो यही प्रोसेस तो वैक्सीनेशन है। वैक्सीनेशन में यही प्रोसेस की जाती है जहाँ पे जिस भी बीमारी का वैक्सीनेशन किया जा रहा होता है उस तरीके के वायरस को कमजोर फॉर्म में हमारी बॉडी के अंदर डाला जाता है, तब उसके प्रतिक्रिया स्वरूप हमारी बॉडी उस तरीके की एंटीबॉडीज़ का फॉर्मेशन करती है। और फिर अगर सही में भविष्य में आप जब कभी भी उस प्रकार के पैथोजन के संपर्क में आएंगे तो बॉडी को तुरंत याद आ जाता है कि अरे भैया ये तो पहले भी आ रहा है ना अपने बॉडी में, एक उहे वाला पैथोजन एक मुँह पे खींच के मारा, कहानी खत्म करा। तो इस तरीके से बॉडी उस प्रकार के डिजीज से या उस प्रकार के पैथोजन से लड़ने के लिए एबल होती है। तो वैक्सीनेशन की प्रोसेस यही होती है। इसी वजह से कुछ वैक्सीन होते हैं जो बहुत शॉर्टर टाइम यानी कि कम टाइम के लिए होते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो लाइफ टाइम काम करते हैं। अब यहाँ तक एक्टिव खत्म। अब बात आई कि पैसिव क्या है, और आपने पैसिव को अच्छे से समझा था। वहाँ पे आपने ये समझा कि पैसिव का मतलब है कि जब इम्यूनिटी कहीं बॉडी के बाहर बने, यानी कि एंटीबॉडीज़ का फॉर्मेशन बॉडी के बाहर हो, यानी कि बनी बनाई एंटीबॉडी को हमारी बॉडी के अंदर डाला जाता है, रेडीमेड एंटीबॉडीज़ को हमारी बॉडी के अंदर डाला जाता है। तो अगर हमारे बॉडी के अंदर वो बन नहीं रहा है तो वो नेचुरल कैसे हो सकता है? तो हमने नेचुरल पैसिव इम्यूनिटी कैसे देखनी है इसमें? तो इस टॉपिक को समझिए। जब बच्चा होता है तो बच्चा अपने माँ की पेट के अंदर होता है, उस समय उसके अंदर तो कोई खास एंटीबॉडीज़ होती नहीं है, तो उस तरी उस समय पर एंटीबॉडीज़ का फॉर्मेशन उसकी माँ के अंदर होता है और माँ के अंदर से वो एंटीबॉडीज़ प्लेसेंटा के थ्रू उस एम्ब्रियो में जाती है, यानी कि एम्ब्रियो मतलब क्या, वही जो अभी एम्ब्रियो के फॉर्म में है लेकिन धीरे धीरे डेवलप होके बच्चे के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस वजह से माँ के थ्रू, मतलब माँ से प्लेसेंटा के थ्रू, ठीक है, जो एंटीबॉडीज़ है वो एम्ब्रियो में जाती है, यानी कि यही कल को डेवलप होके चाइल्ड बनेगा, तो आप कह सकते हैं प्लेसेंटा के थ्रू आपके चाइल्ड में जाती है और फिर चाइल्ड के अंदर आपकी एंटीबॉडीज़ का फॉर्मेशन हो जाता है और जो बच्चा है वो डिजीज़ से लड़ने के लायक हो जाता है। जो कहा जाता है कि माँ का जो पहला गाढ़ा दूध होता है, यानी कि ब्रेस्ट फीडिंग कराना चाहिए, यानी कि बच्चे को अपना दूध स्टार्टिंग वाला जो दूध होता है उसे पिलाना चाहिए, उसके पीछे का रीज़न ये है कि उस टाइम पर उनके दूध के अंदर एक हेल्पफुल इम्यून सेल्स होती हैं जिनकी मात्रा ज़्यादा होती है। तो जब ब्रेस्ट फीडिंग होती है तो वो इम्यून सेल दूध के माध्यम से उस बच्चे के अंदर जाती है, ठीक है, जिस वजह से उस बच्चे का अपना इम्यून सिस्टम अच्छा होगा, अपना प्रतिरक्षा तंत्र अच्छा होगा और वो रोगों से लड़ पाएगा, डिजीज से झगड़ा कर पाएगा। यही सिंपल सी बात है। अब बात करते हैं आर्टिफिशियल में क्या होता है। देखिए, आर्टिफिशियल में कुछ खास नहीं होता है। आर्टिफिशियल में सिर्फ इतना सा होता है कि इसमें जो एंटीबॉडीज़ होती हैं वो किसी दूसरे जानवर के अंदर या किसी दूसरे इंसान के अंदर पहले उसका फॉर्मेशन किया जाता है, फिर उस एंटीबॉडीज़ को वहाँ से निकाल कर जिस भी इंसान है उसके अंदर इंजेक्ट कर दिया जाता है। इस तरीके से उस इंसान के अंदर भी उस प्रकार की एंटीबॉडीज़ का फॉर्मेशन हो जाता है और अब वो उस प्रकार के पैथोजन या उस प्रकार के जो भी वायरस है उससे लड़ने के लायक हो जाता है। और यही प्रोसेस आपका आर्टिफिशियल है, चूँकि यहाँ पे बनी बनाई एंटीबॉडीज़ को किसी इंसान के अंदर डाला जाता है, जिसकी वजह से वो इंसान अब एंटीबॉडीज़ का फॉर्मेशन कर पाता है और उस प्रकार के डिजीज़ से लड़ने के या उस प्रकार के पैथोजन से लड़ने के लायक हो जाता है। सीधा सा कॉन्सेप्ट है, समझ में आ गया होगा। तो उम्मीद करते हैं चीज़ समझ में आएंगी। वीडियो पसंद आएगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब, प्यारा सा कमेंट, प्यारा सा सब्सक्राइब और छोटा सा शेयर कर देंगे तो ठीक है। Tata bye bye.